उनको संत नहीं कह सकते।
हम्म।
और यहाँ आकर के दिल्ली में बड़े बड़े शहरों में ये लोग आश्रम बना करके छिपे हैं।
हम्म। हम्म।
मेरे यहाँ यज्ञ हो रहा था, उस यज्ञ में तीसरे दिन बाबा जी गायब हो गए।
बाबा जी गायब हो गए तीसरे दिन।
बाबा जी जो यज्ञ करा रहे थे वो गायब हो गए। ये लोग टीवी पे भी डरवाते हैं हमको।
हाँ। अच्छा, टीवी पर धमकी।
अरे वहीं धमकाते हैं कि यहीं यहीं से तुमको गिरफ्तार करा देंगे, यहीं से मार डालेंगे। डिबेट खत्म होते ही धमकी देने लगते हैं।
अच्छा।
बाबा जी आप मेरे बच्चों को भी संत बना देंगे, देख रहे। तो नहीं नहीं, बच्चा को इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, ये अच्छा इंसान बनाओ इसको।
हाँ। अच्छा। हाँ हाँ।
वाल्वो वाले बाबा हैं, बा, आठ बाउंसर ये लोग लेके चलते हैं, हथियार लेके चलते हैं, राइफल्स और शस्त्रधारी लेके चलते हैं।
मर्सिडीज वाले। हाँ। हाँ। बारी इस देश में सबकी आती है, चाहे आप हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे आप इनको समर्थन भी कर रहे हो, लेकिन बारी आपकी आने वाली है, आने वाली है उस व्यक्ति तक की जो इस देश में शांति, सद्बुद्धि और संप्रभुता की बात करता है, और उनकी भी बारी आएगी जो कभी इन लोगों को समर्थन करते थे। कौन लोग हैं वो? वो दक्षिणपंथी संगठनों से जुड़े हुए लोग हैं। दक्षिणपंथ ने इस दुनिया में जो नुकसान किया है वो शायद किसी विचारधारा ने कभी नहीं किया होगा। आज ही की सबसे बड़ी खबर, आज दिन भर की सबसे बड़ी खबर ये थी कि आम आदमी पार्टी के नेता, सोशल जस्टिस मंत्री राजेंद्र पाल गौतम ने इस्तीफा दे दिया और उसका कारण था विजयदशमी पर ली गई 22 प्रतिज्ञाएं और BJP के द्वारा की गई उसके ऊपर छिछली राजनीति। लेकिन हम सवाल तो आम आदमी पार्टी से पूछ रहे हैं या राजेंद्र पाल गौतम से पूछ रहे हैं, लेकिन सवाल हम उन लोगों से नहीं पूछ रहे जो मुसलमानों को जान से मारने की खुली धमकी देते हैं, खुले मंचों से ये कहते हुए बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो खुद को संत कहते हैं और मुस्लिम महिलाओं का बलात्कार करने की बात करते हैं, मुसलमानों को चुन चुन के मारने की बात करते हैं, लेकिन हम उस पर शांत रह जाते हैं। ट्विटर की जनता उस पर एक शब्द नहीं बोलती और TV मीडिया से हमने उम्मीद छोड़ दी है। मेरे साथ एक खास व्यक्ति हैं, आपने इनको टीवी पर भी कई बार देखा होगा। फजील सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका National Dastak पर।
जी नमस्कार।
हमने कई बार ये देखा है जो खुद को संत बोलते हैं, जब जो खुद को जो है समाज का विचारक बोलते हैं या फिर समाज सुधारक बोलते हैं, वो मुसलमानों को बहुत ज़्यादा टारगेट करते हुए दिखते हैं कि मुसलमानों को चुन चुन के मारना चाहिए या फिर उनकी महिलाओं के साथ कुछ दुष्कर्म करना चाहिए। लेकिन जब कोई व्यक्ति हिंदू होकर भी बुद्ध की बातें कर कर भी इस लो, इन लोगों से बचा नहीं रह सकता, तो क्या कोई तरीका है इस व्यवस्था में बचे रहने का?
देखिए, आप जिसको संत कह रहे हैं, संत को पहचानते कैसे?
हाँ।
कपड़ों से, टीका से, माला से, त्रिशूल से।
हम्म हम्म हम्म
संत विचार से होता है, व्यक्ति का व्यक्तित्व से संत होता है।
हम्म
कोई गेरुआ वस्त्र धारण कर ले, टीका लगा ले, त्रिशूल हाथ में ले ले, चिमटा हाथ में ले ले, टीका लगा ले और रुद्राक्ष की माला पहन ले, अंगूठी में बड़ी बड़ी अंगूठी पहन ले और बड़ी बड़ी गाड़ियों से चलता हो, और हज़ारों एकड़ की ज़मीनें उनको मठ मंदिर के नाम पर सरकार ने अंग्रेज़ों के ज़माने से मिली है, वो आज भी है।
हम्म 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 हम्म।
वो लोग बहुत धन संपत्ति हैं, उनको संत नहीं कह सकते।
हम्म। हम्म।
संत शब्द उनके, सुन लीजिए मेरे, मैं, मैं ये यही इस देश की दुर्भाग्य है कि संत किसको कहते हैं।
लेकिन बहुत बड़ा तबका तो उन्हें संत मानता है। हम्म।
आप भेष से भीख मिलती, कहते हैं ना कि भेष से भीख मिलती है।
भेष से भीख मिलती है।
मैं तो नहीं संत मानता। और जो संत मारने की बात करे, भगवान बुद्ध अंगुली माल ने क्या कहा था उनसे कि कहाँ जा रहे हो, हम तुमको मार डालेंगे।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म, मार डालेंगे।
तो वो संत थे।
हम्म।
उन्होंने कहा कि रास्ता तो तुम्हें बदलना है क्योंकि तुम गलत रास्ते पे जा रहे हो, मैं तो सही रास्ते पे जा रहा हूँ। तो वो संत थे।
हाँ।
उनके पास तो कोई आज कोई प्रॉपर्टी है पूरी दुनिया में कहीं उनके नाम पे कोई प्रॉपर्टी है?
हम्म।
कोई लंबी गाड़ियों से चलते थे वो, भिक्षा मान करके अपना जीवन यापन करते थे।
सही बात। सही बात।
और जितना भिक्षा मांगते थे तो संत उनको कहा जाता है, वो संत होते हैं, या उनके रास्ते पर बनाए बताए हुए लोग को चलने वाले लोगों को संत कहा जाता है।
हम्म। हम्म।
ये तलवार त्रिशूल मार देने की बात,
तो क्या कहेंगे इन लोगों को? इन लोगों की बातें बहुत सारे लोग मानते हैं इस देश में।
देखिए ये अपराधी लोग हैं, इनकी आप क्रिमिनल हिस्ट्री अगर निकालिएगा तो बीस-बीस मुकदमे इनके ऊपर, वांछित अपराधी हैं लोग, अदालतें इनको खोज रही हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
और यहाँ आकर के दिल्ली में बड़े-बड़े शहरों में ये लोग आश्रम बना करके छिपे हैं।
हम्म। हम्म।
मेरे यहाँ यज्ञ हो रहा था, उस यज्ञ में तीसरे दिन बाबा जी गायब हो गए।
बाबा जी गायब हो गए तीसरे दिन।
बाबा जी जो यज्ञ करा रहे थे वो गायब हो गए। क्या हुआ भाई?
क्या हुआ?
आज तो अदालत ने कोई वारंट निकाल दिया, पुलिस आई उनको खोजते हुए, तो बाबा जी गायब हो गए वहाँ से।
धर लिए गए।
वो भी संत थे, संत बन रहे थे अपने को।
अच्छा।
इसी तरह से मेरा अपना निजी अनुभव है, मैं तमाम बाबा लोगों के साथ बैठता उठता हूँ।
हम्म।
टीवी पर डिबेट में बहुत बाबा लोग आते हैं, मतलब वो लोग पचास करोड़ सौ करोड़ की प्रॉपर्टी की बात करते हैं, धंधेबाजी की बात करते हैं, हमसे पूछते हैं कि आप क्या करते हैं, हम के हम तो समाज सेवा करते हैं, और आप क्या करते हैं, तो मेरा चार सौ करोड़ का वहाँ आश्रम है।
हाँ हाँ बहुत बिल्कुल बाबा आते हैं। हम्म। हम्म। हम्म।
और बड़ी-बड़ी गाड़ियों, जी जी, बड़ी-बड़ी गाड़ियों से आते हैं, एक एक करोड़ की गाड़ियों से आते हैं टीवी चैनल्स पर डिबेट करने, आठ आठ बाउंसर लेके चलते हैं, दस दस बाउंसर आते हैं उनके साथ, और कई बार तो बहुत असलहे लेके चलते हैं लोग जी, आते हैं टीवी पर, बहुत ये लोग टीवी पे भी डरवाते हैं हमको।
चार सौ करोड़ का आश्रम। अच्छा। हम्म। अच्छा। अच्छा। लेकिन ले हाँ। अच्छा दे टीवी पर धमकी।
अरे वहीं धमकाते हैं कि यहीं यहीं से तुमको गिरफ्तार करा देंगे, यहीं से मार डालेंगे। डिबेट खत्म होता ही धमकी देने लगते हैं।
अच्छा जी।
मैंने कहा बाबा जी चाय पियो, मज़े लो, ज़िंदगी के मज़े लो, तुम बेवकूफ़ जिसको बना रहे बनाओ, हमको मत धमकाओ।
अच्छा। <laughs> हाँ। लेकिन देखिए ये खुद को संत बोलते हैं, लेकिन जो असली संत हैं इस देश के सबसे बड़े संत जो रहे भगवान बुद्ध, या मैं उन्हें भगवान नहीं कहूँगा, महापुरुष बुद्ध।
उन्होंने शांति का संदेश इस दुनिया, पूरी दुनिया को दिया है, लेकिन जब उन्हीं की बात करें या फिर उन्हीं के धर्म के रास्ते पे लोग चलते हैं तो फिर उन्हें पद छोड़ना पड़ जाता है।
नहीं, कोई नहीं चलता, कोई भी हिंदू समाज के व्यक्ति भी उनके रास्ते पे नहीं चलता है।
ऐसा भी तो होता है। कोई नहीं चल रहा है।
उन्होंने कुछ गुंडों की फौज बना ली है, किसी को छोटा मोटा अपराध करना है तो उनकी शरण में रहता है ताकि पुलिस ना पकड़े।
हाँ।
इसी तरह फर्जी एक गैंग बना लिया उन्होंने सौ दो सौ लोगों की, और वो दोनों सौ दो सौ लोग छोटे मोटे अपराधी हैं, छोटा मोटा चोरी चिकारी ये सब।
हम्म तो वो फर्जी हैं। हाँ। हम्म। लेकिन राजेंद्र पाल गौतम तो बुद्ध की बात कर रहे थे ना, तो फिर उन्हें पद भी, तब भी उन्हें पद छोड़ना पड़ गया।
देखिए अभी हम लोग इस पर आ रहे हैं बाबा जी, फिर राजेंद्र गौतम पे भी बात करेंगे।
हाँ।
ये ये लोग जो गैंग बना लिए हैं, यतीनंद सरस्वती, ये भी हमारे साथ डिबेट करते थे जी, बहुत असलहे लेके आते थे गाड़ियों में, और कई बार मेरा उनसे हुआ।
हाँ। हाँ। अच्छा। हम्म।
तो ये लोग, ये गैंग है, सरकार चूँकि BJP की है इसलिए ये लोग बचे हुए हैं और सरकार इन पर ध्यान नहीं दे रही, क्योंकि सरकार का एक कॉर्नर ये भी है कि हम मुसलमान को डरा के धमका करके बातें करते हैं।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है, BJP के लोग प्यार से बात करते हैं, हमसे भी बहुत प्रवक्ता लोग प्यार से बात करते हैं।
हाँ। लेकिन खुल के ये बोलते हैं कि क्या है?
नहीं खुल के नहीं, ये बेवकूफ़ बनाते हैं देश की जनता को।
अच्छा।
कोई मुसलमान का दुश्मन नहीं है BJP.
हाँ।
मदरसे में जा रहे हैं, मस्जिद में जा रहे हैं, आज से नहीं जा रहे, हमेशा से जाते हैं।
हाँ।
ये सब लोग समझते हैं इस बात को।
हम्म।
ये मुसलमान से डरवाते हैं अपने समाज के लोगों को, और फिर इन्हीं की एक गोल दूसरी गोल है जो हमको आरएसएस से डरवाती है और आपको ही मुसलमान से डरवाती है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ये सब राजनीति चल रही है। एक संत मेरे गांव में थे, तो हम लोग छोटे बच्चे थे, तो जब वो उधर से आते थे, एक बगल में हमारे मंदिर था, तो हम लोग छोटे छोटे बच्चे थे, तो वो सीताराम सीताराम करके चलते थे।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनको देखते ही हम लोग भी सुबह सुबह उनको देखते ही कहने लगते थे, बाबा सीताराम सीताराम सीताराम।
<laughs> हाँ।
तो वो भी दोनों हाथ उठा के कहते, आशीर्वाद हो बच्चा सीताराम सीताराम।
हाँ।
और हमारे दादाजी बहुत हंसते थे, कहते कि बाबा जी आप मेरे बच्चों को भी संत बना देंगे देख रहे।
हाँ। हाँ।
तो नहीं नहीं, बच्चा को इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, ये अच्छा इंसान बनाओ इसको।
हाँ। अच्छा। हाँ।
वो कहते थे, वो कहते थे कि अच्छा इंसान बनाओ, लेकिन वो जय श्री राम नहीं कहते थे, वो सीताराम सीताराम कहते थे।
वो ठीक आदमी ठीक है। हम्म। हम्म। हाँ।
और जब उनको हम लोग देखते थे तो हम लोग भी हाथ उठा करके सीताराम सीताराम करने लगते थे।
हाँ।
फिर वो भी हाथ उठा कर आशीर्वाद कहते थे, बच्चा सुखी रहो, सीताराम सीताराम। बहुत अच्छा लगता था मुझे, बचपना याद आता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है।
हाँ।
ये कहाँ से आ गए जय श्री राम वाले?
हम्म। हाँ। अच्छा ये बताइए कि ये जो टीवी वाले जो बाबा वाबा सब हैं, चंदन वंदन लपेट के बैठे रहते हैं, उनको असल में कुछ पता वता होता है या फिर बस चिल्लाने के लिए बुला लेते हैं?
नहीं, कुछ चीज़ें वो लोग रट लिए हैं, बहुत कुछ ज्ञान उनको नहीं है, धर्मशास्त्र के बारे में भी ज्ञान नहीं है।
हाँ। हाँ। हाँ।
एक आध लोगों को है, वो अच्छा ही बोलते हैं, बाकी लोग लंपटाई करते हैं।
हम्म।
ये लोग कुछ ज्ञानवान नहीं है।
अच्छा। हाँ।
जिसके अंदर सहन शक्ति ना हो, सहन शक्ति सबसे ज़्यादा ज़रूरी है बाबा बनने के लिए, सहन शक्ति।
हम्म। हम्म। सहन शक्ति होनी चाहिए।
जी, जो मैंने कहा भगवान बुद्ध के बारे में आपसे, वो नहीं घबराए।
हाँ। हम्म।
और लोगों ने कहा कि रास्ता बदल दो, उन्होंने कहा कि मैं क्यों बदलूं, जो गलत रास्ते पे जा रहा है उसको रास्ता बदलना हो, मैं तो सही रास्ते पे जीवन चल रहा है मेरा, मैं तो अपने सीधे रास्ते जाऊंगा, चाहे कोई मारने वाला मार दे हमको।
उसको रास्ता बदलना चाहिए। हाँ। हम्म। हम्म।
ये जो टीवी पे लोग आते हैं ना, ये लोग ज़्यादा ज्ञानी नहीं होते, सिर्फ वेशभूषा से उनकी बाबा दिखते हैं। ऐसे नॉर्मल ज़िंदगी में वो लोग बहुत मज़े करते हैं।
अच्छा।
हाँ, मैं तो बहुत करीब से उन लोगों को बात करता हूँ, मिलता हूँ।
आप तो पर्सनल रिलेशंस भी होंगे कई लोगों से।
हाँ बिल्कुल पर्सनल रिलेशन से, इसलिए मुझे बहुत हंसी आती है।
अच्छा।
बहुत टीवी पे जो होता है ना,
अच्छा, लोग एंकर वैंकर जाके पैर वैर छूता है फिर?
शुरू शुरू में छूते हैं जब नए नए आते हैं, फिर वो लोग दो चार डिबेट कर लेते हैं तो एंकर भी समझ जाता है कि टीवी का बाबा है ये।
नए नए बाबा को छूते हैं। हाँ। ए, फालतू आदमी है। अच्छा।
हाँ, एंकर लोग बाद में नहीं छूते।
अरे टीवी का संत अलग है, असली संत अलग है।
असली संत टीवी पे नहीं आता है, ना ना ना, वो तो बात ही नहीं करेगा आपसे।
असली संत टीवी पे नहीं आएगा।
असली संत कभी भी टीवी पे नहीं आएगा, ना पब्लिक प्लेस पे आएगा।
हम्म।
वो अपनी धुनकी में रहता है, वो अदृश्य आत्माओं के साथ उसका रहता है।
हम्म। अच्छा।
अदृश्य आत्माएं, उनको ज़रूरत नहीं दुनिया में किसी इंसान की। मैं बहुत से ऐसे बाबाओं के साथ रहा हूँ, ऐसे संतों के साथ जीवन में मैं असल में संत हैं, शहर में भी रहते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ देहात में ही रहते हैं या जंगलों में रहते हैं, नहीं नहीं, शहर में भी रहते हैं।
हाँ। जो असल में निर्माण पा चुके हैं। हाँ। हाँ। हम्म।
लेकिन वो अनंत कहते हैं ना कि आत्माओं के साथ जिसे लगता है कि उनका याराना है, दोस्ताना है, वो किसी को ना तो बाएं देखते हैं ना दाएं देखते हैं, अजीब धुनकी में रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब हम जाते हैं उनसे बात करने से, कभी भी आप किसी कुछ नहीं, टीवी क्या, वो तो पब्लिक प्लेस पे भी ज़्यादा नहीं रहते वो लोग तो अपने।
उन सबको ये टीवी भी से फर्क नहीं पड़ता। हम्म।
और आप जाइए, भूखे रहेंगे।
एकांत पसंद। हम्म।
मैंने ऐसे ऐसे लोगों को दिखा है कि जो भूखे रह जाएंगे लेकिन आपसे भोजन नहीं मांगेंगे।
हम्म।
ऐसे ऐसे लोगों को देखा है मैंने, ऐसा नहीं।
और दूसरी तरफ ये वॉल्वो वाले बाबा।
ये तो वॉल्वो वाले टीवी वाले बाबा हैं, वॉल्वो वाले बाबा हैं, बा, आठ बाउंसर ये लोग लेके चलते हैं, हथियार लेके चलते हैं, राइफल्स और शस्त्रधारी लेके चलते हैं।
हाँ, मर्सिडीज वाले। हाँ। हाँ।
क्या इनको क्या दिक्कत है?
हम्म।
अब देखिए आप, हत्याएं हो रही हैं प्रॉपर्टी के लिए, मतलब संत की कोई प्रॉपर्टी होती है क्या?
हम्म। हम्म।
संत की प्रॉपर्टी तो उसका अपना विचार है, अपना जो है अध्यात्म उसका उसका प्रॉपर्टी है।
हाँ, हिंदू धर्म में कहा गया है कि भैया जो व्यक्ति पांच विकारों को त्याग चुका है, काम, क्रोध, मोह, लोभ, ईर्ष्या, इन सबको त्याग चुका है, वो संत हो जाता है। उसके लिए सुख और दुख सामान्य अवस्थाएं हैं। उसके बाद पैसा हो ना हो, खाना हो ना हो, वो संत है। लेकिन सर, दिन की एक और सबसे बड़ी खबर ये है कि दिल्ली के सोशल जस्टिस मंत्री वो मजबूर हो गए कि उन्हें अपने पद से इस्तीफा देना पड़ गया। और जिस तरीके की राजनीति BJP कुछ एक दिनों से कर रही है कि इन्होंने हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया है वगैरह वगैरह। आपका क्या विचार है इसके ऊपर कि क्या कोई धर्म का, अगर मैं कल को कह देता हूँ चलिए मैं अल्लाह को नहीं मानता, ठीक है, तो क्या आपकी भावनाएं आहत हो जाएंगी?
नहीं, कोई आहत नहीं होंगी। हम लोग भी फिरौन का, नमरूद का, यजीद का नाम लेते हैं ना, उनके भी लोग फॉलोअर्स इसी देश में भी हैं, यजीद के फॉलोअर्स हैं, नमरूद और फिरौन के मानने वाले हैं।
हाँ। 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 हम्म। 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 जबकि वो शैतान थे।
अब हम अपने मुंह से उनको शैतान नहीं कर सकते।
अच्छा।
मेरा इस्लाम ये नहीं सिखाता है, हम शैतान नहीं कहेंगे, हम बिल्कुल नहीं कहेंगे।
हाँ। आप नहीं कहेंगे। हाँ।
उन्होंने हमारे नबी के साथ और लोगों के साथ बहुत दुर्व्यवहार किया, इसलिए हम लोग भी अपने ये तकरीरों में भी उनका नाम लेते हैं, अच्छे उससे नहीं लेते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन उनके फॉलोअर्स वो लोग तो कभी नहीं हम लोग को कहते हैं कि आप लोग क्यों नाम ले रहे हैं, क्यों नाम ले रहे हैं।
अच्छा।
देखिए, नबी के मामले में, अल्लाह के मामले में, या हम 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 आ, मतलब कोई भी आ, उनका कोई ऐसा तो चीज़ नहीं है जो आप कुछ क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं।
हाँ। हम्म।
इक्वलिटी, बरा गैर बराबरी ख़त्म करना, गरीब अमीर को एक भाव में देखना।
हम्म।
बादशाह भी आएगा ना तो मस्जिद के पीछे बाद में आएगा तो पीछे ही खड़ा होगा, आगे नहीं जा सकता, उसके लिए कोई जगह मुकर्रर नहीं है।
पीछे ही खड़ा होगा, हम्म। हम्म।
और इमाम हमारा इमाम है, उसके पीछे सबको नमाज़ पढ़नी है।
हम्म।
अमीर गरीब किसी भी जात धर्म मजहब किसी भी कास्ट क्रीड का हो, मस्जिद में आ गया तो जो आगे गया वो आगे बैठेगा।
हम्म। हम्म।
तो ये सब चीज़ें हैं। एक सफ़ में खाना, एक सफ़ में नमाज़ पढ़ना, अपने आमदनी का ढाई परसेंट दे करके देखिए हम लोग मदरसा चलाते हैं।
हम्म। हम्म।
इतने अपनी पूरी ज़िंदगी, बहुत से हमारे भाई बच्चे जो हैं अपनी पूरी ज़िंदगी दीन की खिदमत में लगा देते हैं, और उनके चेहरे पर आप जाके देखिए।
हम्म। हम्म। लेकिन आप फिर पूरे समाज को, आप इतनी अच्छाइयां गिना रहे हैं, पूरे समाज को एक ऐसी नजर से देखता है कि भैया सबसे बड़े अपराधी यही हैं।
नहीं, वो <laughs> सही कहा आपने, सवाल में ही जवाब दे दिया आपने।
टीवी दिन रात यही दिखाता है। हाँ।
टीवी नहीं, उसको बहुत से पहले टीवी जब नहीं था तभी भी लोग मुसलमान की बुराई करते थे, इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है।
हाँ। हाँ।
नबी पे लोग पत्थर मारते थे, कूड़ा फेंकते थे, नबी तो अपना रास्ता नहीं बदले, हम लोग भी अपना रास्ता नहीं बचाए।
हम्म।
जितना गाली अपमानित कर मार भी दोगे तो कोई बात नहीं, सरदन हम गर्दन कटा लेंगे, कोई बात नहीं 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 हमारी हमारी मौत हमारी मुकर्रर है।
नहीं, देखिए जिंदा रहेंगे तभी तक समाज के लिए काम कर पाएंगे। मैं इस चीज का समर्थन नहीं करता। हाँ।
अल्लाह ने जितनी सांसें लिख दी है ना, जितने नहीं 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 वो वो हमारा बिलीव है कि अगर हमको बचाने वाला अल्लाह है, कोई नहीं मार सकता हमको, ये जान लीजिए आप।
हाँ, तो वो अल्लाह को डिसाइड करने दीजिए ना। हाँ। हाँ। हम्म।
जो रात हमारी कब्र में लिखी है उस दिन कब्र में ही गुजरना है, ये बिलीव है हमारा, हर मुसलमान का बिलीव है।
हाँ। वहीं गुजरे गुजरेगी। हाँ। हाँ।
इसलिए हम लोग नहीं डरते इन सब चीज़ों से।
अच्छा।
हमारे कल खाना है कि नहीं है, फिर भी हम लोग खुश होकर सोते हैं कि, कि अल्लाह है वो कल देगा।
हाँ।
जब जानवर को देता है, अजगर को, पंछी को, जानवर को भी भोजन मिलता है ना, तो हमको क्यों नहीं देगा?
हाँ। हाँ।
इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह और अल्लाह की शान बहुत बड़ी है, हमको भूखा नहीं रखेगा।
हम्म। हाँ।
और अगर भूखा भी रखता है तो उसकी मसला है, उसकी क्या मर्जी है, हम उस पर हम कोई प्रश्न।
हाँ। हम्म। लेकिन मैं आपके इस कास्ट के एंगल पे ये विचार, हाँ जरूर जी, मैं उधर ही उधर ही आ रहा था कि कास्ट के एंगल पे किस तरीके से देख रहे हैं कि सोशल जस्टिस मंत्री को भी इस्तीफा देना पड़ रहा है।
मैं एक चीज़ वो कह रहा था, आपने वो गौतम जी वाली बात। जी जी।
बाबा साहेब की 22 प्रतिज्ञाएं पढ़ने के बाद?
नहीं नहीं, वो उसको आप सज़ा मत मानिए, ये तो मज़ा है जी, मज़ा है।
हम्म। मजा है। अच्छा।
मंत्री तो आज नहीं कल हट ही जाएंगे, जीवन भर तो मंत्री रहेंगे नहीं, लेकिन जो संदेश पूरे देश में चला गया, सबके चेहरे बेनकाब हो गए।
हाँ, जीवन भर तो नहीं रहेंगे। हाँ।
जो बाबा साहब बाबा साहब की फोटो केजरीवाल जी लगाते हैं ना ऑफिस में,
क्या संदेश समझ रहे हैं उसका? हम्म।
बाबा जी की प्रतिज्ञा ही तो पढ़ा। भाई कहीं आपने किसी की बुराई थोड़ी की, भाई हम ये ऑफिस छोड़ के जा रहे हैं, हम दूसरे ऑफिस में ले रहे हैं, तो उसमें क्या दिक्कत है?
सही। हम्म। हाँ। हाँ। ठीक बात।
कोई कोई तो ऐसी बात नहीं है।
ठीक बात है भैया, ये मुझे ये जगह मुझे पसंद नहीं, मैं दूसरी जगह आके बैठ रहा हूँ।
मैं दूसरी जगह ले और हम कह रहे हैं कि हम हम पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करते, ये भी कोई बुरी बात नहीं है भाई।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
हम मरने के बाद हमारा कोई दूसरा जन्म नहीं होगा, इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं।
ठीक है।
और हम आपको नहीं मानते, हम जिसको मानते हैं उसका नाम ले रहे, इसमें भी कोई बड़ी बात नहीं।
हाँ।
मान लीजिए आज आज चैनल में आपके बैठे हैं और कल आप फ़ोन करेंगे, हम कहते हैं हम आपको नहीं मानते, हम नहीं आएंगे आपके चैनल में, तो आप क्या कर लेंगे मेरा?
हम्म। हाँ। अब क्या क्या बिगाड़ लेंगे, ठीक है भैया।
तो ठीक है, तो इसमें तो कोई बुरा मानने की बात नहीं है।
हाँ।
और दूसरी बात यह है कि गौतम का रास्ता अभी शुरू हुआ है, गौतम जी तो मुख्यमंत्री बन जाएंगे दिल्ली के।
अभी शुरू हुई है उनकी राजनीति।
जी अभी तो जी अभी शुरू हुई है, वो तो मुख्यमंत्री बनने वाला आइटम है जी, दिल्ली के मुख्यमंत्री, मंत्री पद छोड़।
अच्छा। मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। बहुत बहुत बड़ी बात कर रहे हैं साहब।
अरे मैं कह रहा हूँ ना, OBC SC ST minority की ताकत को जो नहीं समझा देश में, वो ज़्यादा दिन राजनीति नहीं कर सकता।
हाँ। अच्छा।
जी आज CONGRESS पार्टी नहीं समझी ना, तब ना राहुल जी घूम रहे हैं आज पैदल, नहीं तो सत्तर साल में पैंतालीस पचास साल उम्र थी ना, कभी राहुल जी निकले थे घर से?
हम्म। हम्म। लेकिन क्या क्या ये पूरा हाँ।
कभी देखा था किसी ने उनको?
अपने महलों से तो नहीं निकले, सफेद रंग के महलों से।
नहीं निकले। ये ओबीसी एससी एसटी की ताकत है, माइनॉरिटी की ताकत है कि आज राहुल जी भी डाउन टू अर्थ, जमीन जैसा लग रहा है कि आम आदमी में और राहुल जी में कोई अंतर ही नहीं।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। क्या प्रभाव देख रहे हैं आपकी अब ज्यादा बहुजनों की बातें शुरू हो गई हैं, बहु- बहुजनों के बारे में भले ही नेगेटिव में बात कर रहे हो लेकिन बातें बहुत ज्यादा हो रही हैं।
नहीं, नेगेटिव में नहीं हो रही है, पॉजिटिव में हो रही है।
नेगेटिव में नहीं हो रही है, मुझे नेगेटिव ज्यादा दिखाई दे रही है।
नहीं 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 नहीं, पॉजिटिव में हो रही है। आप पत्रकार हैं, आपकी आदत है नेगेटिव देखने।
हाँ। <laughs> अच्छा।
नहीं नहीं, पॉजिटिव में बात हो रही है।
हाँ।
मीडिया, नेशनल मीडिया पहली बार फंसा है दलित के जाल में।
हम्म। हाँ।
ये लोग दलित के किसी कार्यक्रम को दिखाते नहीं थे, अब दिखाना पड़ गया, और दिखाना पड़ गया तो बाईस प्रतिज्ञाएं बाबा साहेब की घर घर पहुंचा दिया इन लोगों ने, समझ रहे हैं?
हाँ, दिखाना पड़ गया। हम्म। हम्म। अब देखिए बाईस।
और मैं तो National Dastak आप लोगों को बहुत बधाई देता हूँ।
हाँ जी।
बुनियाद की पहली ईंट आपने रखा, आज वो इमारत बनने वाली है।
अच्छा।
National Dastak दलित ओबीसी माइनॉरिटी की बात शुरू किया।
हम्म।
मुझे याद है आज से सात आठ साल पहले shambhu जी नोकिया का दो कैमरा का मोबाइल लेके अकेले बेचारे दौड़ते रहते थे।
जी। हम्म।
मेरा जेएनयू में उनसे भेंट हुआ था, पहली मुलाकात मेरी हुई थी जेएनयू में।
हाँ।
उस समय दौड़ करके दोनों मोबाइल से, इनके पास संसाधन नहीं था, कुछ नहीं था। ये दलित ओबीसी एससी एसटी की बात करना जब शुरू किए, इनको बहुत हमले हुए इनके ऊपर। मैं बहुत पर्सनली जानता हूँ shambhu जी को।
हम्म।
और आज देखिए, आज उन्हीं का बीजारोपण है कि आज दिख रहा है फल।
बिल्कुल।
गौतम जैसे लोग हिम्मत किए, हिम्मत नहीं थी किसी की।
हाँ। हम्म।
आज हिम्मत किए कि आज 22
हम्म। और ये पूरे समाज को हिम्मत देगा। हम्म।
पूरे समाज को हिम्मत दे दिए। आप लखनऊ में देखिए आज, आपने आज लखनऊ में लाखों आदमी थे और ये वो लोग थे जो अंदर बाबा साहब को लेकर के अंदर दिल में बैठा ले थे, बाहर नहीं आ पा रहे थे।
हाँ। हम्म। अब खुल के बात हो रही है।
सबसे अच्छी बड़ी बात यह है कि इस बार 22 प्रतिज्ञा हिंदी में हुई।
हाँ।
ये पहले हिंदी में नहीं होती थी, इसलिए लोगों को समझ में नहीं आता था।
हाँ।
अब की हिंदी में हुई है, इतना ही फ़र्क पड़ा है। ये तो हर साल होता है, 22 प्रतिज्ञाएं हर साल होती हैं, लेकिन इस बार हिंदी में ली गई हैं, इसलिए थोड़ा सा वो पेट में दर्द शुरू हो गया किसी लोग।
हम्म। हर साल ली जाती हैं, बिल्कुल। हाँ। हाँ, अब ज़्यादा चुभ रही हैं वो।
चुभना नहीं चाहिए, बाबा साहब को तो सभी लोग मानते हैं।
हाँ। हाँ, लेकिन हाँ।
और रहा सवाल कि भारत का संविधान, हमारी अपनी मर्जी, हम किस धर्म में रहना चाहें किस धर्म में नहीं रहना चाहें।
हम्म। हम्म।
बहुत से हम लोग के आ, मतलब रिश्तेदार रिश्ते में और बहुत अजीज़ लोगों में बहुत सी लड़कियों ने हिंदू लड़कों से शादी किया है।
हम्म।
हम लोग बहुत उनको जीजा की तरह सम्मान देते हैं, बहुत प्यार करते हैं उनसे।
अच्छा।
जी बिल्कुल प्यार करते हैं,
मुस्लिम समाज एक्सेप्टेंस रख रहा है इंटर रिलीजियस में।
बिल्कुल। हमारी बहुत सी परिवार की लड़कियां हिंदू कम्युनिटी के लड़कों से शादी की हैं।
हाँ। अच्छा।
हम उनको बहुत दिल में बैठाते हैं और रिश्तेदार की तरह अपना पूरा प्यार उनको देते हैं, कोई भेदभाव नहीं करते।
हम्म।
और वो अपने धर्म में है और वो अपने धर्म में या दो बदल भी लिए तो कोई बात नहीं।
लेकिन क्या हाँ, लेकिन क्या मेजॉरिटी मुस्लिम समाज यही सोचता है, इसी इसी धारा पे सोचता है?
बिल्कुल सोचता है, बिल्कुल।
बिल्कुल सोचता है।
जब हमारे यहाँ अगर सबसे पहले नबी ने अकेले इस्लाम आया था, उसके बाद उनकी पत्नी जो है उन्होंने इस्लाम कबूल किया, तो हम अगर किसी से नफरत करेंगे तो इस्लाम इतना आगे बढ़ता।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
अगर हम आपको आपको आप हमको भगाते रहो, दुत्कारते रहो, और हम आपको इस्लाम की दावत देते रहेंगे, और कैसे देंगे?
हाँ। हाँ। हाँ।
अपने आचार व्यवहार से।
अच्छा।
नबी ने कूड़ा नहीं पड़ा चौथे दिन तो गए ना पूछने, नफरत तो नहीं किया, अरे जदो अच्छा है मर गई बुढ़िया कूड़ा डालती थी मैं, ऐसा तो नहीं बोले।
कहाँ है? हाँ। हाँ। ये ये कहानी पता है आपको मुझे किसने से सुनाई थी?
स्कूल की किताब में है पांचवी में।
नहीं। मैं एक हिंदू समाज से आता हूँ, अपर कास्ट हिंदू समाज से आता हूँ, लेकिन ये कहानी मेरी माँ ने मुझे सुनाई थी कि अपने विचार कभी मतलब, और बुद्ध के बारे में भी सेम कहानी आपको सुनने को मिलेगी।
हाँ मैं समझता हूँ जी। आपकी माँ बहुत सम्मानित है, मेरा प्रणाम बोलिएगा उनको।
हाँ, ये सेम कहानी मुझे उन्होंने सुनाई थी।
एक माँ ही सिखा सकती है अपने बच्चे को, दूसरा कोई सिखा नहीं सकता, बाप भी नहीं सिखा पाता है।
हम्म। बिल्कुल।
वो माँ के अंदर एक ऐसा गुण ईश्वर ने दिया है, अल्लाह ने दिया है, कि माँ के अंदर एक ऐसी ममता, ऐसी चीज़ है ना कि वो ममता कुछ भी बोल देती है, बच्चा उसको कानून समझ लेता है, नियम समझ लेता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
बाप की बात नहीं मानेगा, चाचा की नहीं मानेगा, लेकिन माँ की मानेगा, चाची की चाची की मानेगा, मौसी की मानेगा, सबकी मानेगा।
ये बात सौ परसेंट अग्री करूंगा। हाँ, सौ परसेंट अग्री करूंगा।
लेकिन इसलिए आपकी माँ ने सिखाया, इसलिए जो है बहुत नमन है उनको।
महिलाएं, हाँ। हम्म। देखिए, महिलाएं इस देश को बदलने की बहुत बड़ी ताकत रखती हैं, बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी उनके कंधों पर है, लेकिन यही समाज उन पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता और हर यही समाज हर विरोध की बात को दबा देने की कोशिश करता है और उसी विरोध की धारा पर, विरोध की बा, बातों को दबा देने की धारा पर आज इस देश की राजनीति चल रही है। सर, इसके आगे कोई बदलाव होने की कोई आशंका है?
किस बात की?
इस इस जो स्थिति लोकतंत्र की आज है।
नहीं बदल, देखिए दुनिया में हर चीज़ बदली है, कोई चीज़ अस्थाई नहीं है।
हाँ। हम्म।
अगर आपकी तकलीफ़ है तो आपके अच्छे दिन भी आएंगे, और अच्छे दिन हैं तो वो बुरे दिन में आए।
हाँ। modi जी वाले तो नहीं आएंगे ना अच्छे दिन?
नहीं नहीं, modi जी वाला तो अच्छा दिन, अच्छा दिन तो है ही है।
हाँ।
अच्छा दिन तो मान लीजिए AMMITSHAH का बेटा बीसीसीआई के चेयरमैन बन गया तो अच्छा दिन नहीं है।
किन के लिए अच्छा होगा? हाँ, अच्छा तो है।
एक दिन भी क्रिकेट जो ना खेला हो वो पूरा मालिक बन गया, वो तेंदुलकर का भविष्य तय करेगा कि ये क्या करेंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
जो आदमी ज़िंदगी भर
जिसको बल्ला पकड़ना नहीं आता वो तेंदुलकर का भविष्य तय करेगा।
अच्छे दिन, अच्छे दिन तो आए ना बाबा लोग के जो टीवी बैठते हैं, आज जितना जोर से बोलते हैं लोग, सरकार की ताकत उनको अंदर से ताकत देती है।
हाँ। हम्म। लेकिन मैं BJP का एक धन्यवाद करता हूँ, पता है क्यों?
जी।
कि उन्होंने बहुजन समाज को एकजुट होने का एक कारण दे दिया है।
मुसलमान को भी दिया है।
बहुजन समाज को, बहुजन समाज में मैं मुसलमानों को भी गिनता हूं, इस देश की हर एक हर एक पीड़ित वर्ग को गिनता हूं।
नहीं नहीं, बिल्कुल आप सही गिनते हैं। नहीं, हमारे यहाँ भी मुसलमान में भी शेख, पठान, अंसारी, ये सब बहुत भेदभाव था, खत्म हो गया अब, एक हो गए, बिल्कुल एक होने का कारण मिल गया।
हाँ। हाँ। हम्म, क्योंकि कारण मिल गया, कारण मिल गया एक होने का। हाँ।
पहले जब CONGRESS की सरकार थी तो आपस में ये लोग लड़ाते थे कि चलो ये वो करके इधर उधर करके, मतलब आ, ये हम यहीं आप सऊदी अरेबिया में जाइए, वहाँ का इस्लाम अलग दिखता है, वहाँ का मुसलमान अलग दिखता है।
हम्म। हम्म हम्म, हाँ। हम्म।
हम यहाँ के भौगोलिक वातावरण में हम भी फंसे हुए हैं।
हम्म।
हम भी अंसारी की बेटी से शेख का लड़का शादी कर लेता है तो यहाँ भी झगड़ा शुरू हो जाता है जी, जबकि इस्लाम नहीं कहता है।
झगड़ा शुरू हो जाता है। हाँ।
हमारे हज़रत उमर ने रात को भेष बदल करके और घूम रहे थे अपनी आवाम का हाल चाल लाने के लिए, तो एक दूध वाला पानी मिला रहा था रात को दो बजे, सुबह उसको जाके बेचना था।
हम्म। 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 हाँ।
तो लड़की ने, उसके लड़की ने कहा कि बाबा ये आप क्या कर रहे हैं, बादशाह देख लेगा तो आपको मौत की सज़ा दे देगा।
हाँ। हाँ।
तो उसने कहा चुप कर, बादशाह देख रहा है क्या?
हाँ।
तो लड़की ने कहा कि बादशाह नहीं देख रहा तो क्या अल्लाह तो देख रहा है ना।
अल्लाह तो देख रहा है।
उस उम्र हमारे जो बादशाह थे उन्होंने सुबह को अपने बेटे, इकलौते बेटे से उस लड़की का निकाह कर दिया। कहा यही वो लड़की है जो अल्लाह को मानती है, ये अल्लाह वाली है।
क्या बात है।
एक बादशाह ने अपने इकलौते बेटे की शादी उस लड़की से सुबह को निकाह कर दिया।
उस लड़की हम्म।
कहा कि मैं रात को भेष बदल के घूम रहा था, इस लड़की ने कहा कि अगर बादशाह नहीं देख रहा तो क्या हुआ, अल्लाह तो देख।
अल्लाह तो देख रहा है।
ये है इस्लाम, इसको मानना होगा।
हम्म। लेकिन डीमनाइज जो कर दिया है, जो लोग धर्म के नाम पर, ईमान के नाम पर लोगों की हत्याएं करते हैं, वो असल में उन लोगों का धर्म से, ईमान से कोई लेना देना नहीं है। वो लोग इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी राजनीति के लिए, अपने बिजनेस के लिए, धर्म का, ईमान का। आपको ये समझना होगा कि जब भी धर्म की बात हो, अगर वो बांटने की बात कर रहा है, आपको एक व्यक्ति से अलग बताता है या फिर आपको एक व्यक्ति से कम या ज्यादा बताता है, तो वो धर्म आपका नहीं है। इसीलिए बुद्ध कहते हैं कि हर व्यक्ति, हर जन्म लिया हुआ व्यक्ति एक समान है, चाहे उसका धर्म कुछ भी हो, रंग कुछ भी हो, जात कुछ भी हो, एक समान है, परिवार भी कुछ भी हो।
परिवार कोई।
ये पूरी बातचीत के बारे में आपके क्या विचार हैं, क्या सुझाव हैं, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कैमरे के पीछे मेरे साथी ASHISH के साथ National Dastak के लिए DHARAN की रिपोर्ट। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।